हाँ भाई, आपको भी हो रही है Knock knee, कैसे? पहले चेक कर लो। ऐसे अगर आपके घुटने टच होते हैं इस तरीके से, जूम करके दिखा भाई, इस तरीके से घुटने टच होते हैं, ये तो इसके पैर खुल रहे हैं फिर भी टच है, और पैर बिच्चे कर ले तो बिच्चे करना, पूरे पैर टच हो रहे हैं। एक चीज़ बता दूं, यूट्यूब पे कोई नहीं बताएगा ये चीज़ है Knock knee की। पहले मैं दो चीज़ बता देता हूँ, इसको है रियल वाली Knock knee. दो टाइप की Knock knee होती है, एक होती है मसल से, ध्यान से सुनना मेरी बात, फैट, जैसे एग्जाम्पल मेरी नी है, बोन मेरी सीधी है, पहले मेरी बात ध्यान से सुनो फिर exercise कराने वाला हूँ। ऐसी exercise Knock knee जड़ से खत्म। और पहले रिजल्ट दिखा देता हूँ मेरे कैमरामैन की, जो हमने पिछली बार पुरानी वीडियो बनाई थी। हाँ भाई दिखा अपने घुटने, देख लो भाई पैर टच है, ये है रिजल्ट, और ये तो लोअर है, देख लो गैप, ठीक है। ये है पिछले वाला रिजल्ट, थंबनेल आपने देख लिया होगा, हमने एक वीडियो बनाया था, ये हमारा रिजल्ट था। अब इसका भी रिजल्ट दिखाएंगे, पर उससे पहले मेरी बात ध्यान से सुनो। वीडियो जो लंबी हो रही है कोई दिक्कत नहीं, पर आपको पता तो लग जाएगा आपकी कौन सी वाली Knock knee है। दो टाइप की Knock knee होती है, इसकी है बोन वाली। अब बोन वाली कैसी, एक पैर अलग कर, एक पैर अलग कर, पास ला, इस पैर को अलग कर, अलग कर दे, साइड कर दे बिल्कुल। आप देख सकते हैं ये जो ये हड्डी है ना, ये हड्डी, इसकी हड्डी बाहर निकल रही है इस तरीके से, ठीक है, ये बाहर निकल रही है, ये है हड्डी वाली बोन वाली Knock knee. बात ध्यान से समझना। दूसरी Knock knee कौन सी होती है, अब मेरे पैर टच है, मेरी बोन तो सीधी है, बट अगर मेरे यहाँ फैट जम जाए, फैट इकट्ठा हो जाए, यहाँ फैट इकट्ठा हो जाए और ऐसे चिपक जाए, तो वो होती है फैट वाली Knock knee, जिसे हम बोल सकते हैं मसल की वजह से Knock knee में आ गई। समझ रहे हो बात को? तो अपना पहले चेक कर लो। तो मैं ऐसे हाथ मारा हूँ, अगर हड्डी हाथ में लग गई, अगर ऐसे मारने से हड्डी लग रही है हाथ में, फील हो जाता है हड्डी लग रही है, मसल लग रही है, तो आपके हड्डी वाली है, बोन वाली है। अगर आपकी मसल वाली है तो वो बहुत जल्दी से चले जाएगा, हड्डी वाले को टाइम लग जाएगा, ध्यान से समझ लो, ठीक है। अब भले मैंने थंबनेल में डे वन डे सेवन कर दिया हो, बस आपको अट्रैक्ट करने के लिए कराया, पर लेकिन बेस्ट रिजल्ट देने वाला हूँ इस वीडियो से, जैसे मेरे कैमरामैन को मिला था। अब मेरी बात ध्यान से सुनो क्या होता है। अब इसमें मैं समझा देता हूँ, आज की वीडियो में हम बोन वाले के लिए भी मसल वाले के लिए भी दोनों का करवाने वाले एक साथ ही। सबसे पहले मेरी बात ध्यान से सुनो, ये जो प्रॉब्लम होती है ना, खड़े हो Knock knee, ये जो प्रॉब्लम होती है इसके लिए आपको पहले क्या अवॉइड करना पड़ेगा उसकी बात हम करते हैं। ऐसी चीज़ें जिसमें आपका पैर बोन बैंड होता हो ऐसे, जैसे कि ये वाली exercise हो गई, ये नहीं करना। आ, करते हैं रनर हो गए वो करते हैं। दूसरा, Running करते समय आपको क्या कोशिश करना है कि नॉर्मली आप ऐसे इस तरीके से Running ना करो। ध्यान से सुन लिया मेरी बात, ठीक है, तेरे को भी करना है। क्या करना है आपको, नॉर्मली इस तरीके से Running नहीं करना, आपको कोशिश करना आपका नी थोड़ा बाहर रहे, ठीक है, नी थोड़ा बाहर रहे। वार्म अप के समय जब आप workout करते हो वो बात अलग है, जब हम वार्म अप करते हैं तो हमारे नी इस तरीके से बाहर होनी चाहिए, देख रहा। एक होता है हम ऐसे Running कर रहे हैं, ठीक है, मतलब घुटने बिल्कुल सीधे सीधे चल रहे हैं। एक है हम घुटने के बाहर निकाल के चल रहे हैं जबरदस्ती जबरदस्ती। अब आते हैं हम अपनी exercise पे जो हमारी Knock knee को ख़त्म करेगा, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना है, स्क्वाट लगानी है।
कब? Workout के बाद, Running के बाद, या अपने घर पे भी आप ये चीज़ कर सकते हो। अब कौन सी स्क्वाट लगानी है मेरे साथ लगाएगा, ठीक है। मेरे साइड पहले एक बार मुंह कर ले, मेरे को देख ले कैसे करना है, फिर कैमरे में दिखाना है, ठीक है। इस तरीके से पैर लगाओ, ठीक है, इस तरीके से पैर लगाया, हाँ, और बैंड, ठीक है, आप बैंड। एक चीज़ का ध्यान देना है, बैक सीधे रखना वरना बैक पेन हो जाएगा। आप घूम जा कैमरे की साइड कर, शाबाश, बैंड, हाँ पूरा पूरा बैठ, पूरा बैठ, बैंड, पूरा बैठ, हाँ कोशिश कर, हाँ शाबाश, बैंड। अब एकदम सीधा खड़ो, अब देखो खड़ो, हाँ बिल्कुल सीधा। अब दोबारा बैंड हो, दोबारा बैंड हो, बैंड होता है बिल्कुल स्लो स्लो बैंड। आप कुछ नोटिस कर रहे हो, करता रहे, आप नोटिस कर रहे हो कुछ, उसकी नी ऐसे लग रही है धीरे धीरे बाहर की ओपन की साइड हो रही है। अगर आप इन्हें ज़बरदस्ती करोगे ना तो धीरे धीरे इंप्रूवमेंट आना स्टार्ट होगा, ठीक है। कंटिन्यू रखो, उधर दिखा। हमारी दूसरी exercise रिलैक्स। जिनको ज़्यादा प्रॉब्लम है, जैसे इसको ज़्यादा प्रॉब्लम, बहुत ही ज़्यादा घुटने टाइट हो रहे हैं, तो एक ठीक तरीके से करना है। बोतल ऐसी लेनी है, या आप बोल भी ले सकते हो, बोतल ऐसी लेनी है जो दबती हो इस तरीके से, ठीक है। प्रेस हो रही है, प्रेस भाई, पैर ओपन कर, हाँ हल्के से ओपन कर, हाँ बोतल को फंसा, पैर टच करने की कोशिश कर जितना हो रहा है, हाँ अब पैर बिल्कुल सीधे कर, सीधे कर जितना हो रहा है, ज़बरदस्ती नहीं करना, स्टार्टिंग है, पहली exercise है, हाँ जितना हो रहा है। पैर उनको टच करने की कोशिश कर नीचे से, हल्का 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 सा, बस। इन पंजे भी कोशिश कर, पंजे भी ला, पंजे पास में, पंजे पंजे पंजे, ये अंगूठे से अंगूठा, ठीक है। वीडियो भले ही लंबी हो जाए पर लेकिन Knock knee खत्म हो रही है, ध्यान रखना, ठीक है। अब इससे क्या फ़ायदा हो रहा है, अब इसको खुद देख लो, जब आप ये नॉर्मल, जब ये ऐसे खड़ा था जब भी घुटने टच हो रहे थे, और अब ये इतना पास खड़ा है, अब घुटने टच नहीं हो रहे। अब इसको क्या आपको फॉलो करना है, इसे दो से तीन मिनट तक आपको इसको तीन से चार बार रिपीट करना है, मतलब कि दो मिनट आपको इसे कंटिन्यू रखना है, फिर थोड़ा सा घूम के आना है बोतल निकाल के, फिर दोबारा आना है, फिर दोबारा लगाना है, फिर दोबारा घूम के आना है, ऐसे तीन चार बार आपको करना है। अगर आप डेली भी करते हो ना तो इससे भी आपका फ़र्क नज़र आना स्टार्ट हो जाएगा। क्या होगा कि आपकी बोन पे फ़र्क लग, लगेगा, लोड आएगा और आपकी बोन ओपन होनी स्टार्ट हो जाएगी। मसल की बात रही, मसल वालों को ये करने की जरूरत नहीं है, मसल वाले के लिए exercise कराने वाला हूँ, अभी वेट करें, ठीक है। हो गया रिलैक्स। ये हमारी हो गई दूसरी exercise. तीसरी exercise, बैठ भाई जल्दी बैठ, जल्दी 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 फटाफट, हाँ बैठ जा। बटरफ्लाई ऐसे पैर मोड़ के जो खोलते हैं, हाँ शाबाश, चल चालू हो जा, हाँ डाउन कर, पूरा डाउन करने की कोशिश कर, हाँ जितना हो रहा है, हाँ स्ट्रेच कर अच्छे से, हाँ शाबाश शाबाश, ठीक है। ये exercise करनी है और कोशिश करना अपने पार्टनर से ये बोले, दोस्त है जो भी, कि हमारी थाई को ऊपर प्रेस करे ऊपर, और हमारी जो काफ है ये वाला आगे वाला पैर है इसको नीचे प्रेस करे इस तरीके से, ठीक है। दर्द तो नहीं आ रहा? हो रहा है? बता दियो, ज़्यादा दिक्कत नहीं होनी चाहिए, बस थोड़ी थोड़ी तो चलता है, ठीक है। दोनों साइड आपको ये इस तरीके से फॉलो करना है।
थाई ऊपर की साइड और ये वाला नीचे की साइड, इस तरीके से। घुटने पे ज़ोर पड़ रहा है कहाँ पे? हल्का हल्का पड़ रहा है, चल कोई नहीं। देखो खुद कह रहा है घुटने पे जोर पड़ रहा है, घुटने पे जोर पड़ रहा है तो समझ रहे हो ना, घुटने पे जोर आ रहा है, प्रेशर आ रहा है। इसके बाद फिर दोबारा बटरफ्लाई कंटिन्यू स्टार्ट करें, ठीक है। फटाफट खड़ा हो जा, वीडियो लंबी नहीं करनी, समझ गए पब्लिक, समझ गए ना। अब हमारी होगी तीन exercise. चौथी exercise हमें जंपिंग करनी है। अब जंपिंग कैसे करनी है, पैर पंजे बाहर की साइड, एक घुटने अंदर की साइड थोड़े, और एडी ओ घुटने बाहर की साइड मोड़ के इस तरीके से। चल चालू हो जा। हाँ हल्की जंप कर, घुटने बाहर की साइड निकाल, ऐसे इस तरीके से, शाबाश। हाँ शाबाश शाबाश, चलता रहे। फिर शाबाश शाबाश, रिलैक्स। चार exercise, पांचवी exercise, पैर पकड़ अपना इस तरीके से, ठीक है, और इसको ऐसे स्ट्रेच कर, यहाँ हाथ रख दे कैसे, देखो समझो, पैर पकड़ना है, ठीक है, इस तरीके से, और इसको ऐसे स्ट्रेच करना है। अब बहुत यहाँ होंगे जिन पे बैलेंस नहीं बनेगा, बस ऐसे ऐसे गिरेंगे, तो आपको सिंपल से काम करना है, कुछ भी निशान लगा लेना है, जैसे ये निशान है मेरा, मैंने मान लिया ये निशान है, या बोतल मान लिया, हाँ रख लिया। अब बोतल पे निगाह रखनी है और इस तरीके से बैलेंस ऑटोमेटिक बन जाएगा आपका, गिरेगा ही नहीं। चल भाई करके दिखा, इनको पता लग जाएगा। तो बोतल में निगाह बना, बन गया बैलेंस, ठीक है। इस तरीके से आपको बैलेंस बना लेना है, कैसे बैलेंस बनेगा, दूसरे लेग से भी करके दिखा, शाबाश, हाँ शाबाश, रिलैक्स। दूसरी exercise बैलेंस ही बना के क्या करना है, पैर को पकड़ इस तरीके से और आउटर में थ्रो कर, हाँ घुमा इसको इस तरीके से। ये फैट वालों के लिए भी बहुत अच्छी exercise है और जो जिनके बोन की भी है उनके लिए भी बेस्ट रहेगा। शाबाश शाबाश, हाँ शाबाश। कितनी हो गई? छः exercise, हाँ छः हो गई। नीचे इस तरीके से, ठीक है, और पैर को आउटर की साइड थ्रो कर, हल्का सा नू सपोर्ट करके, गिरना नहीं है, घुटने को हल्का सा बाहर निकालने की कोशिश कर इस तरीके से। हाँ ज़बरदस्ती नहीं करना, थोड़ा सा ऐसे इस तरीके से। देखो एक होता है नॉर्मली इतना सीधा और एक होता है थोड़ा इतना बाहर, वो होता है, ठीक है, दोनों लेग से, एक है नॉर्मली इतना, एक है बाहर, ठीक है। अभी थोड़ा सा इस साइड घूम जा, सूरज की रोशनी, हाँ ठीक है, हो गया। अब क्या करना है, पैर को ऐसे रख और ऐसे आउटर में नी को मोड़, घुमा, नी घुमाना है, देख ऐसे इस तरीके से, पूरा पूरा नी घुमाना है इस तरीके से, हाँ हाँ इजी, शाबाश, हाँ शाबाश, ठीक है, हाँ बाहर की साइड थ्रो करना है, हाँ शाबाश, दूसरे लेग से, इनर इनर नहीं लाना, बस घुमाना है बाहर, ठीक है। ठीक है, अब बैनर बैठ, सात exercise होगी, अब बैनर बैठ, शाबाश। हाँ ये वाली exercise कर जो हम स्ट्रेचिंग करते हैं। हाँ पैर रख ले यहाँ, यहाँ पैर रख ले, हाँ इस तरीके से अब डाउन हो, स्ट्रेचिंग कर, हाँ डाउन, शाबाश। आगे लिए थोड़ा देख, ध्यान से दिखा कैसे करना है। एक पैर सीधा, दूसरा पैर इस तरीके से फोल्ड, शाबाश, कर पूरा स्ट्रेच कर, हाँ हाँ लंजिंग करना है, होल्ड नहीं करना, लंजिंग करना है, शाबाश। दूसरा लेग से कर, शाबाश, चेंज। अभी मैं बहुत चीज़ ऐसे बताने वाला हूँ जो अवॉइड करना है, ठीक है, और बहुत चीज़ अभी बचनी है, ध्यान से समझना इस वीडियो में। चल शाबाश, हम्म ठीक है, होगी, रिलैक्स। पैरों को बाहर की साइड खोल, ऐसे ऐसे पैर खोल, हाँ और खोल और खोल और खोल और खोल, हाँ ठीक है। अब उस पैर को टच कर, फिर इस पैर को टच कर, हाँ शाबाश, चल शाबाश, कंटिन्यू, शाबाश, थोड़ा जल्दी जल्दी कर, हाँ फटाफट, शाबाश शाबाश, खड़ा हो जाओ। देखो ये exercise है बेसिक, जिसे हम बोल सकते हैं, ये तो आपको स्टार्टिंग में करना पड़ेगा। अगर आप इसमें कमेंट करते हो इस वीडियो में पार्ट टू लाने के लिए, जो थोड़ी हार्ड exercise कराएं जिसमें जल्दी खत्म हो, तो हम पार्ट टू ले आएंगे। अभी हम बस ये exercise खत्म कर रहे हैं, पर मेन बात पे बात करते हैं कि क्या हमें अवॉइड करना होगा। और फैट लूज के लिए मैंने आपको जो exercise कराई ना वो बेस्ट रहेंगी। और फैट लूज वाले जिनका वेट ज़्यादा है वो थोड़ी एक exercise और देख लो, ये exercise और कर लेना, ठीक है, ये exercise कर लेना और ये वाली exercise कर लेना, ठीक है, और ये वाली exercise कर लेना बाहर की साइड, ठीक है। जिनका जिनका बोन वाला है वो भी ये कर सकता है, ठीक है, अपना वेट लूज हो जाएगा और नी बाहर की साइड खुल जाएंगे। अब एक चीज़ का और ध्यान रखना, क्या अवॉइड करना है, एक तो शूज़, ठीक है, शूज़ अब तो तुमने सेगा के ले लिए, चल चल जाएंगे ये भी, पर वो वाले नहीं लेने जिनकी बिल्कुल सोल बेकार होती है, जो मतलब शूज़ ही नहीं है, फैंसी टाइप शूज़ होते हैं, वो अवॉइड करने पड़ेंगे आपको। अच्छे शूज़ लेने होंगे, चाहे आप नाइक का ले लो चाहे कैसे ले लो, जिसमें ग्रिप अच्छी हो, पैर टेढ़ा मेढ़ा ना मुड़े। दूसरा चीज़ रोड अवॉइड करना पड़ेगा, सड़क। सड़क पे क्या होता है, हमारा फोर्स बहुत ज़्यादा लगता है, हमारे ऑलरेडी नी मुड़ी हुई है, तो जैसी फोर्स लगेगा तो नी अंदर की साइड बेंड होगी, तो हमें रोड बिल्कुल अवॉइड करना है, ग्राउंड में Running करना है। तीसरा, शूज़ उतार के workout होने के बाद घास में घूमना है, और घूमना कैसे, इस तरीके से बाहर घुटने मोड़ के, इस तरीके से, इस तरीके से, ठीक है, बाहर की साइड घुटने मोड़ के।
और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो जिनका वेट ज़्यादा है वो घी छोड़ दे, ठीक है, फास्ट फूड छोड़ दे, सलाद, सब्जी, रोटी, सूखी रोटी खाओ दबा के, ठीक है, भर भरपेट खाना है पर बस यही यही चीज़ तेरे को फॉलो करना है, हंड्रेड परसेंट इतने से रिजल्ट मिल जाएगा। फिर मैं, मैं पार्ट टू लाऊंगा आपके कमेंट पे, वैसे नहीं लाऊंगा। अगर आपका कमेंट आता है पार्ट टू के लिए सो हम वीडियो लेके आएंगे पार्ट टू, जिसमें और हार्ड हार्ड exercise होंगी, थेराबैंड होगी, ट्यूब हो गई, रोड पे या स्ट्रेचिंग हो गई, बहुत सारी चीज़ें जो भी बच रही हैं जो जल्दी रिजल्ट लाएंगी, ठीक है। और टैबलेट वगैरह भी है वो बाद में बताएंगे, ठीक है, पर उसके लिए पार्ट टू के लिए मैसेज करना पड़ेगा। इस वीडियो में इतना ही, जय हिंद।